Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे छोटे वाले बैंगन की सब्ज़ी, जो कि खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है और ये हमें अक्सर शादी या पार्टी में ही मिलती है खाने के लिए। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इसको बनाना बहुत आसान है। आज हम इसको घर में बनाएँगे, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम छोटा वाला बैंगन लिया है। आपको इसी तरह का बैंगन लेना है, कोशिश कीजिए जितना छोटा हो सके तो छोटा वाला ही लेना है। इसमें एक काला वाला आता है, वो भी आप ले सकते हैं, तो जो भी आपको मिले आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम बैंगन लिया है, इसको मैंने धो लिया है अच्छे से। तो अब हमें क्या करना है, इसका जो डंठल है ना, डंठल काफ़ी बड़ा है तो इसको छोटा कर लेना है काट के। आप चाहे तो पूरा डंठल हटा भी सकते हैं, मैं थोड़ा सा रहने दूँगी। देखिए इस तरह से। और इसके बाद जो यहाँ पर दिख रहा है आपको काला काला सा साइड में जो पार्ट दिख रहा है, इसको थोड़ा सा हम साफ कर लेंगे। तो इस तरह से हम सारे बैंगन में कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो दिख रहा है ना, ये इतना अच्छा नहीं रहता है, तो इसको हम हटा देंगे और थोड़ा सा वहाँ से ख़राब भी हो जाता है, तो हर तरफ से इस तरह से हम हटा देंगे इसको। और इसके बाद इसको हम चार टुकड़ों में कट कर लेंगे। एक साइड से लगा रहने देंगे, मतलब जुड़ा रहना चाहिए। देखिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह से आपको कट करना है। एक बार इधर से और एक बार इधर से, दोनों तरफ से कट करना है। देखिए इस तरह से चार टुकड़ों में, लेकिन डंठल वाले साइड से ये जुड़ा रहना चाहिए। तो इस तरह से आपको काटना है। सारे बैंगन को हम कट कर लेते हैं इसी तरीके से। तो लीजिए यहाँ पर मैंने सारे बैंगन को कट करके तैयार कर लिया है। और इसी के साथ यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और तीन बड़े साइज़ का प्याज लिया है, इसको भी मैंने बहुत ही अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो चलते हैं हम इसको बनाने के लिए। तो यहाँ हम लेंगे कढ़ाई, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जिसमें आप बनाना चाहते हैं। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद एक चम्मच यहाँ पर हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल को अच्छा गर्म होने देंगे और इसके बाद हम इसमें बैंगन डाल देंगे। और हाई फ्लेम पे बैंगन को हम तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे, मतलब दो मिनट एक बार हम ढक करके पकाएँगे और दो मिनट और टोटल चार से पाँच मिनट तक हम इसको पकाएँगे। और गैस के फ्लेम को हाई पे रखेंगे। तो हम इसको ढक देते हैं और ढक करके दो मिनट हम पकने देंगे, फिर हटाएँगे ढक्कन। तो यहाँ पर देखिए हल्का सा ये फ्राई हो गया है और एक बार हम चला देते हैं और वापस हम इसको दो मिनट के लिए और ढकेंगे।
तो हमने यहाँ इसको चला दिया है और देखिए काफ़ी हद तक ना बैंगन कुक हो चुका है। तो एक बार बस इसको दो मिनट के लिए हम और ढक देते हैं ताकि जो एक तरफ़ से हल्का सा कच्चा दिख रहा है वो भी अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ देखिए दो मिनट और हो चुका है। टोटल मैंने इसको चार मिनट तक फ्राई कर लिया है। बैंगन काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें हम डालेंगे हल्का सा एक चुटकी भर नमक ताकि इसमें फ्लेवर आ जाए। और देखिए बहुत ही थोड़ा सा मैंने डाला है, एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर और एक चुटकी हल्दी पाउडर। इतना ही चीज़ डालना है। लो फ्लेम पे इसको मिक्स कर देंगे और एक मिनट के लिए भून लेंगे मसाले के साथ, क्यों ताकि इसमें अंदर तक हल्का सा मसाले का फ्लेवर आ जाए। आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। ये काफ़ी हद तक कुक हो गया है। बैंगन भी आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया सॉफ्ट हो गया है। तो यहाँ पर एक मिनट मैंने इसको भून लिया है मसाले के साथ। इसको हम निकाल लेंगे कढ़ाई में से और सारे बैंगन को निकाल लेना है। और इसमें काफ़ी सारा तेल बचा हुआ है, तो इसी में हम एक बड़ा चम्मच और डाल देंगे यहाँ पर तेल। यहाँ पर मैं सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी खाने वाला तेल ले सकते हैं, जो भी तेल आप खाते हैं। अब हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता। गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इन सबको हम थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। और इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे प्याज। तो यहाँ देखिए जीरा, लाल मिर्च और तेज़पत्ता अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो अब यहाँ पर हम डाल देते हैं चॉप किया हुआ प्याज और प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे, अच्छे से गलने तक। पाँच छः मिनट का टाइम लग जाएगा। और यहीं पर हम नमक डाल देंगे ताकि प्याज जल्दी से गल जाए, क्योंकि प्याज को हमें गलाना है। तो स्वाद अनुसार आपको नमक डाल देना है यहाँ पर। नमक डालने से प्याज ना बहुत जल्दी गल जाता है। तो यहाँ पर देखिए गलना स्टार्ट हो गया है। और बीच बीच में आपको चलाते रहना है ताकि नीचे से लगे ना। तो यहाँ देखिए प्याज काफ़ी हद तक पक गया है। तो अब यहाँ पर हम डालेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट।
और एक मिनट इसको भी भून लेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को ज़्यादा नहीं भुनना होता है क्योंकि ये जैसे आप डालेंगे ना तो ये नीचे से लगने लगता है फटाफट से। तो ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट भून लेना है आपको। इसके बाद वापस से हम गैस के फ्लेम को लो करेंगे और इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ में यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो सके। और मसाले को हम दो मिनट के लिए भूनेंगे। तो प्याज के साथ हमें दो मिनट तक भून लेना है मसाले को। और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। मिक्स करेंगे इसको भी, अच्छे से मिला देना है। और इसके बाद इसको हम ढक करके दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि मसाले में काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। ढककर पकाने से ना मसाले में फ्लेवर जो है ना काफ़ी अच्छा आता है। तो दो मिनट के लिए इसको हमने ढक दिया था। देखिए दो मिनट हो चुका है और तेल देखिए सारा ऊपर आ गया है और मसाले का टेक्सचर देखिए कितना मज़ेदार आया है। बहुत ही बढ़िया दिख रहा है मसाले का टेक्सचर देखिए। तो यहाँ हम वापस से चला लेते हैं और इसको हमें अच्छे से भुनना है, थोड़ा सा ना ड्राई करना है इसको मसाले को, क्योंकि मसाला ना अभी भुना नहीं है अच्छे से और काफ़ी अच्छा दिख रहा है। देखिए इस तरह से हमें भुनना है जब तक ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे। तो मसाला यहाँ पर काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, लगभग यहाँ पर मैं एक गिलास पानी डालूँगी क्योंकि इसका जो ग्रेवी है ना थोड़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है। तो बहुत ज़्यादा आप पानी मत डालना इसमें, अगर इसका ग्रेवी पतला हो जाएगा ना तो वो वाला स्वाद नहीं आता है फिर। अब हम इसमें उबाल आने देंगे। तो यहाँ देखिए ग्रेवी में ना उबाल आना शुरू हो चुका है। अच्छे से उबाल आने देना है। तो यहाँ देखिए उबाल आ चुका है ग्रेवी में काफ़ी अच्छे से। अब यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें फ्राई किया हुआ बैंगन और इसको बहुत ना हल्के हाथों से मिक्स करना है आपको, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, क्योंकि हमने ना इसको पूरी तरह से पका दिया है पहले ही, तो काफ़ी सॉफ्ट है। तो इसको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। तो इसको हम अब ढक देंगे चार से पाँच मिनट के लिए, लो फ्लेम पे पका लेंगे। आप चाहे तो खुला भी पका सकते हैं। और लीजिए यहाँ पर चार पाँच मिनट हो चुका है और बहुत ही मज़ेदार बैंगन की सब्ज़ी यहाँ पर बन कर के तैयार है। गैस ऑफ कर देंगे और आप चाहे तो ऊपर से हरा धनिया डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे ऐसे ही बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी।
तो मैं यहाँ पर नहीं डालूँगी हरा धनिया। और इसको 10 मिनट ठंडा होने के बाद आप इसको सर्व कीजिए और एंजॉय कीजिए। और रोटी या पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसका टेक्सचर देखिए, देख सकते हैं ग्रेवी का काफ़ी अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल लग रहा है ना शादी और पार्टी वाला सब्जी। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।